भाजपा वालो थोड़ा डरो यार सिर्फ डराओ मत डरो देश की बेटियां जब रोटली है देश की बेटियां का जब आशू बहता है तो उसके बहुत दुस्प्रिणाम निकलते हैं और आने वाले समय में तुम्हें दिखेगा उनका स्राप लएगा तुम्हें और तुम्ह विचार करो यारो भजपा वालो अगर ये पोस्को एक आपके हमारे खिलाब लगा होता पुलिस एक घंटा बिलंब नहीं करती उठा कर जले बंद कर देती कानून अमीरों का गुलाम होता है ये सुना था और आज ये देख भी राम ये केंस सरकार को सर्म से डूम मरना चाह है हुआ और बिजबूसर पाइदा करना चाहते है नमस्कार असलाहालेकूम आदाब मैं हूँ यूसुप अली आप देख रहे हैं सेफनी उतलाइव आज ये नजर डालते हैं आज की खास कवर पर दोस्तों नजारे हमारे देश को इस समय क्या हो गया है किसकी नजर लगी है कि हमारी सरकार है वो बहरी हो चुकी है ना सरकार को लोगों की तकलिफ दिखाई देती है ना लोगों के प्रदर्शन दिखाई देते हैं आप सभी जानते हैं मुद्दा इस समय काफी चर्चा में हैं दिल्ली में दिल्ली के देंतर मंतर पर कुछ देश के देश का नाम कि यह भप्र हाल एक कि इसी तो होंड़ाई सकते कि इनके आरौप की जाँच तो होनी चाहिए लेकिन क्या सरकार जांच कर रही हैं तो जांच की में आगे बढ़ती दिखाई नहीं दे रही है है आप सभी जानते फिर से मामला दिली के जंतरमंतर वाला जहां महिला कुष्टी खिलाडी उन्होंने आरोप लगाया है बाजपा के सांसद ब्रिजबुशन सिंग के उपर कि उन्होंने महिलाओं का अत्याचार किया है और इस बारे में सरकार अभी भी कहीं न कहीं आखें मूंद कर बेटी है और दृतराश्ट की इसे सम्मादित नहीं किसी भी पक्ष और अ महाराष्टकतादल शेक्विलर सदस्याव इसलिए उकटा हुए है कि आजके तारिक में एक बाजू में हमारी केंदरसरकार बोल रही है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और दुसरे बाजियों में वही बेटिया जो बेटिया कुछ मेडल लेके आती है और उनके उपर अत्याचार हो रहा है जो अत्याचार कर रहा है वो BJP का आदमी है और उसके उपर एक्शन यही लिए जाती है जनतर मंतर पे वो बहुत ताकत से अपना एजिटेशन कर रहे है उनके सपोर्ट में हम वसाई से इकटा होके उनको सपोर्ट देना चाहते है क्योंकि हम वहां तक पहुंचने के लिए हमको टाइम जाएगा और यह बहुत सारी चीज जिसमें टेकनिकल बात है तो हम लोग वसाई से इकटा होके उनके लिए सबसे पहले एक बात है जब लगता है मेरे को आपने ही शुरू में बोला था किदर कोई भी पार्टी पॉलिटिक्स का बात नहीं है एक ही है आज की सरकार जो है वो सभी जाती धर्मों में तेड़ी करने का कुछ ना कुछ इंतजाम करती है ऐसा सब का कहना है और actual secularism के इसाब से हम पूरे secular जो भी पक्ष है secular man के जितने भी लोग है जो कहते है जात धर्मा और सब इकटा है हमारा भारत देश एक है वो सब हम इकटा हुए और अन्याई के विरोध में हम लोग इकटा हुए है वो भी हमारे बेटी के अन्याई के उपर हम लोग इकटा हुए है जहां एक बाजू में बेटी भी कटा हुए है अपका नाम आप क्या कहना चाहेंगे जी मैं अशोक पंडे हूँ मैं एक नॉर्मल इंसान हो आम आदमी हूँ तो दोस्तों ये बुद्दा तो बहुत बड़ा मुद्दा है जो साब ने बुला पर उससे भी ज्यादा बड़ा मुद्दा 2014 से हम देखते आ रहे हैं कभी मुसल्मानों पर कभी आदिवासियों पर कभी स्टूडेंट्स पर कभी किसानों पर ये धीरे धीरे किसी को नहीं छोड़ने वाले हैं ये सब पर अपना अत्याचार करते रहेंगे और ये है कौन ये हमारी देश की सरकार है तो दोस्तों ये जो हो रहा है इसको इसका हम भोर विरोत करते हैं ये मौका मिला है आज हमारा इधर इखटा होने का सेकुलारिसम के हम सब चाने वाले हैं सेकुलारिसम पर हम विश्वास करते हैं और सेकुलारिसम से हम चाते हैं ये देश चले तो हम इसी इनी कारणों वश इधर इखटा हुए हैं और हम सेकुलारिसम देश का जो है उसके लिए लास दम तक लास ब्रेट तक हम लड़ेंगे यह शुरुवाद है यह हमारे जंतर मंतर है वस्वाइकर का मैं किरनशेट हूँ और मैं मेरी पार्टी का राठ्य कारवबारी का सभी हूँ हूँ है में मेंबर अपनेशनल एजीडियों अपने माई पार्टी हम सब्सक्राइब कोई पॉलिटिकल और हम सभी सब्सक्राइब मानने वाला है यहां जमा हुआ है और आज जो बेटी बचा व जो जो नारा देजा है और जो जन्तलमंदर पर जो आज आंधनलन हो रहा है उनके सपोर्ट में उनके साथ लेने लिए हम यह कड़े हैं और हम आगे भी एक करते हैं कि मसारे जन्तलमंदर जाएगे नहीं जाएगे वह बात बहुत दूर थालग है मगर हम जरूर हमरे नेता क और पार्लामेन में सवाल हम उठाएंगे हमारा अधरिया देवगोड़ा साब हमारे एक प्राइम मिलिटर को सवाल उठाएंगे हम उनको रिपोर्ट बेजेंगे और हम दम से आखिर दम तक लड़े चालू रखेंगे और यह देश के अंदर आज जो हो रहा है हम सब सर्कुलर मेरा नाम रवी भूशन है और मेरा पहचान ही है कि मैं वसाई विरार का एक साधारान मत दाता हूँ मैं यह कहना चाहता हूँ कि वसाईकर जो है और हम लोग जितने वसाई के लोग हैं हम लोग सब साक्षी मलिक के साथ है विनेश फोगाट के साथ है संगीता फोगाट के साथ है देश की बेटिया जंतर मंतर पे लर रही है और वसाईकर उनके साथ कंदेश गंधा मिला के खड़ा है हमारे बहुत सारे लोग यहां से जंतरमंतर जाने भी वाले हैं अपने देश की बेटियों का जो संघर्ष है हम उनके संघर्ष में उनके साथ हमें एक दरफ एक सांसत के उपर आरोब लग जा रहा है इसरकार उसको बचा रही है कहीं नहुंसरी तरफ जो लोग उनके हिलाब बरबरता किया रही पुलिस के दर यह कहां तक है क्या है सकती मिलने के बाद जो इंसान भी पागल हो जाता है और सकती मिलने के बाद कोछ राजनीतिक गलब ही है वो पागलों की तरब विवहार करने लगते है और सक्ति मिलने के बाद कोई खास सिस्टम है वो भी पागलों की तर वेवहार करने लगता है इसका साक्षात प्रमान ये दिया जा रहा है कि गांधी वादी और गांधी वाद को विश्वास करने वाले हमारे पहलवान देश के रास्टी धरोहर है उन्होंने मेडल जीता है शांती पुर्ण धंग से जब वहाँ पे कर रहे हैं अंदोलन तो रात में आप पुलिस को बुलवा के और बरबरता करते हैं महिलाओं को इधर उधर धक्का धुक्की करते हैं इससे पता चल जाता है आज की जो केंदर सरकार है एक्सपोज हो जाती है कि भाजपा का क्या चडित्र है इससे किसी को दूसरे को बोलने की जरूरत नहीं है भाजपा का चडित्र जो है बिलकुल एक्सपोज हो गया भारत के 135 करोड जनता के सामने कि भाजपा क्या है अरे आप सर भारत की राजधानी में देश की बेटिया शुरक्षित नहीं है आप क्या बेटी बचा बेटी पढ़ाओ का नारा देते हैं आप ड्रामा करते हैं आप नो टंकी करते हैं एक्सपोज हो चुके हैं मोधी जी इसमें कुछ सक नहीं है अपका नाम मेरे नाम सुमित्रा नंदन है मैं कहना यह चाहूंगा कि यह जो बेटियां है हर्याना प्रदेश से आती हैं इन लोग ने मैं टीवी नियूज में देखा था इन्होंने हर्याना के मुख मंत्री को संदेश दिया था कि आप इस पर संग्यान लें लेकिन आज ही मेरी हर्याना के एक महिला मित्र से बात हुई उन्होंने बोला कि ब्रिजभूसन तो एक जाकी है पूरा बीजेपी बाकी है ये ब्रिजबुशन एक नहीं है बीजएपी में, सैकड़ों हैं, खुद हर्याना के एक मंत्री भी इसी केस में फसे हुए हैं, और डिमांड किया गया, लेकिन हर्याना के मुख मंत्री ने कोई कारवाई नहीं कि, आपको ये सिधा रोप है कि ब्रिजबुशन एक मोहरा मातर ह और उनके परदे के बीजबुशन एक बड़े बड़े लोग शामिल हैं, लेकिन बीजबुशन सिर्फ अकेले नहीं हैं, और भी लोग हैं जो ऐसे केस में फसे हुए हैं, इसी तरह केस में बस बस बशे हैं, लेकिन केस सरकार कोई कारवाई अपने लोगों के खिलाफ करती आपको क्या लगता है, आपका जो मोर्चा है, इसका क्या परिणाम आएगा? पुलिस एक घंटा बिलंब नहीं करती, उठा कर जले बंद कर देती, कानून अमीरों का गुलाम होता है, यह सुना था, और आज यह देख भी रहा हूँ, यह केन सरकार को सर्म से डूम मरना चाहिए, जो बेटी जब मैडल जीत की आई, तो उनके साथ फोटो घीचा है, पर जोड़ना चाहूंगा, कि भाजपा वालो, थोड़ा डरो यार, सिर्फ दराओ मत डरो, देश की बेटियां जब रोटली है, देश की बेटियां का जब आशू बहता है, तो उसके बहुत दुस्परिनाम निकलते हैं, और आने वाले समय में तुम्हें दिखेगा, उनका स्राप लएगा तुम्हें, और तुम्हारे पास कितनी भी सक्ति हो, सामर्थ हो, पैसा हो, उद्धोगपतियों का पैसा हो, क्या होगा यार, जब प्रकृति अपना न्याय खोजेगी, तो क्या होगा, इस पे सोचो तुम लोग, तेश की बेटियों का रोना बहुत बड़ा सेब भाई, क्योंकि हर धर्म में, हर जाती में, कटर लोग भी हैं, और सेकलर विचार धारा के लोग भी हैं, हम सारे सेकलर विचार धारा के लोगों को एक मंच पे लाना चाहते हैं, और भाजपा का जो एक बहुत बड़ा लॉंग टर्म है, और इनसे भाजपा के समर्थ को जब बात कीज़ेगा तो साब बोलेंगे शकलरिजम क्यों रहना चाहिए आपके उपर भड़त जाते हैं दिन दारे इतनी इनकी हिम्मत बढ़ चुकी है तो हम भी एक मोर्चा खोल रहे हैं कि भारत के समिधान में शकलरिजम रहेगा और रहना ही चाहिए इसकी एक लड़ाई वे अलग-अलग वक्ताओं ने अलग-अलग बात कही कुछ लोग जो खास प्रधान मंत्री का एक नारा था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ उसका क्या हुआ उसकी दुआ ही दे रहे हैं तो कुछ लोग कुछ यहां किनों ने यह बताया कि इसमें कहीं और लोग शामिल है यानि कि कहीं ने कहीं यह काफी एक बड़ा मामला आगे जाकर बन सकता है और शायद केंदर सरकार उसी लिए गबरा रही है कि कहीं हमारे गले की हड़ी न बन जाएं तो अब देखा जाएगा कि आने वाले समय में इस मामले पर होता क्या है लेकिन हाँ इतना जरूर है कि लोग जो है आज सड़कों पर उतर चुके हैं और यहां से भी अभी एक बाई साब ने एलान किया कि वो खुद दिल्ली जंतरमंतर जाएंगे और इन लोगों को इन लोगों की होसला अफजाई करेंगे इनके साथ वहाँ प्रोदेशन में शा आज के लिए अभी के लिए इतना ही वसाइश से यूसुफ अलीग हमारे चैनल सेफ न्यूज लाइफ पे अपने व्यापार एउंग सेवा से संबंदित विज्यापन है तू मोबाइल नंबर 7385952786 अथ्वा 77382677 प्रिये से से संबंदित विए ऱफज्वाद है जबर बाल्दित विए शबंसे से संबंसे से सरुछ प्रोदेशन में व्यापन है व्यापन है विए विए जदोग है अबर ऑफ चार